ये सिंपल डिज़ाइन के बिगिनर्स के लिए ये पिकॉट स्टिच से बनाऊंगी मैं। सबसे पहले थ्रेड को अटैच करेंगे इस तरह से। जहाँ पर थ्रेड अटैच किया वहाँ पर चेन फोर बनाएंगे और पिकॉट बनाने के लिए ये जो फर्स्ट स्टिच है इसमें हुक को इंसर्ट करते हुए यहाँ पर सिंगल Crochet बना देंगे। जैसे ही सिंगल Crochet बन जाता है चेन फाइव बनाएंगे और इस तरह से स्ट्रेट रखेंगे। जहाँ पर चेन फाइव की लेंथ इस तरह से जहाँ पर जा रही है वहाँ पर हमें इसे अटैच कर देना है फैब्रिक में सिंगल Crochet बनाते हुए। फिर से रिपीट करना है चेन फोर और ये जो सिंगल Crochet बनाए हैं इसके अराउंड में, मतलब ये जो गैप है चेन फाइव का, इसमें मैंने हुक इंसर्ट किया और पिकॉट बना दिया। अब सेम रिपीट करूंगी, चेन फाइव सिंगल Crochet, फिर से चेन फोर पिकॉट ये गैप में इस तरह से बनाएंगे। तो सेम रिपीट करते हुए ये डिज़ाइन कंप्लीट करें।